जब दामाच छुड़ गए तो उन्होंने फिर अपनी पोजिशन लेके समीर वानकरे के खिलाफ हमला बोल दिया जब मुस्लिम नेता के साथ आप लड़ाई कर रहे हो तो सुवर का उच्चार करना ये भी बिलोद बेट हो गया ये पैसा ठीकाने लगाने का काम भी रियाज भाटी जैसे लोग करते है इसलिए रियाज भाटी का महत्व है हर पॉलिटिकल पार्टी में रियाज भाटी चाहिए सब नंगाई तो बाहर आगी सब नगना वस्ता में तुम्हारे सामने खड़े हो गए इनके चेहरे का मुकुट उतर चुका है क्या तो बीजेपी क्या तो कॉंग्रिस क्या तो इनसीपी क्या तो सेना आर्यान खान के केस में एक बात तो समझ में आगी कि सही कोन गलत कोन और नेताओं का क्यरेक्टर सामने आया नवाब मलीक ने एक मुझरिम से जमीन खरी दी यह आरोप है तो फिर आयद्या में क्या हुआ राम मंदिर न्यास ने जिस इंसान से जमीन खरी दी उसका नाम पाठक है और वो वांटेड है यूपी पुलीस में नमस्कार स्वागत है आपक अपना कारेक्रम अशोप वांकड़े बोलता है अशोप वांकड़े बोलता है तो फिर अशोप वांकड़े तोलता है और इस बार तुलेगी महाराष्ट की सरकार महाराष्ट की राजनीती सरकार कहने से ज्यादा राजनीती अच्छा होगा क्यूंकि महाराष्ट में जो आर लाज्यंग खान की अरेष्टी होती है उसके बाद समीर वानखड़े फोकस में आते हैं समीर to वानखडे के पीछे बीजेपी कैसी खड़ी है इस बताने के लिए नवाब मलिक एक विडियो दालते है जिसमें भानुशाली नाम के एक बीजेपी के नेता समिर वानखडे के लगातार आफिस में जाते हुए विडियो दिखाए उडियो में दिखाए देते हैं उसके बाद नारूप प्रतारूप का दौर शुरू हो जाता है समीर वानकड़े को बचाने के लिए बीजेपी के नेता रणांगण में उतर जाते हैं और एक युद्ध भूमी का रूप लेते हैं और नवाब मलीक जो अलप संक्यक मंत्राले के मंत्री है उनको अपने मंत्राले से कोई लेना देना नहीं सुबह शाम हूँ समीर वानकड़े एंसीबी ड्रग रहके ड्रग माफिया इसके बारे में लगातार विडियो जारी करते रहे बोलते रहे डॉक्यमेंट लेते रहे और विडियो फ़देना भी सही है क्योंकि उनके खुद के दामात को सम्मिर वानकड़े ने ड्रग रखने के चक्कर में गांजा रखने के चकर में पकर लिया था आठ मैने जेन मैं रगडने के बाद जब उनको जमानत shortage अमिली कि पकड़ा हुआ गांजा जो था फ्लेवर मोहदय ये कह रहे थे कि मैं कानून और मुझे न्याय पाली का पर विश्वास है जब दामाद छुड़ गए तो उन्होंने फिर अपनी पोजिशन लेके समीर वानकड़े के खिलाफ हमला बोल दिया इसी के बीच जब समीर वानकड़े और नवाब मलिक का युद्ध चल रहा था लगाता दोनों तरफ से आरोप रतारोप का दोड़ चल रहा था समीर वानकड़े के तरफ से उनकी पत्नी फिल्ड में उत्री उसके बाद उनकी बहन फिल्ड में उत्री उसके बाद उनकी पितागी सामने आये अब तो उनकी बुआ भी सामने आई ये तमाम लोग जब लड़ रहे थे बीजेपी के नेता भी सामने थे ऐसे में पूरो मुख्यमंत्री देवंदर फटनवीस की पत्नी एक ट्वीट करती है और इस युद्ध में एंट्री करती है जैसे उनकी एंट्री हो गई नवाब मलिक ने एक फोटो रिलीस किया जिसमें देवेंद्र फटनवीस की पत्नी अमृता फटनवीस एक प्रोग्राम में उस आदमी के साथ दिखाई दी जिसके अंडरवर्ड कनेक्शन है और उन्हेंने सवाल पूछा कि ये आदमी को और मुख्यमंत्री के पत्नी के इनके साथ क्या समन्द है जब बात यहां तक आ गई तो दिवाली का समय था तेवेंद्र फटनवीस ने कहा कि दिवाली के बाद मैं बम फोड़ूँगा और दिवाली के बाद तुरंट उन्हेंने एक प्रेस कांफरंस लेकर एक जमीन का सवधा कैसा नवाब मलिक के लोगों ने किया और जिससे किया वो आतंकी है बॉम ब्लास्ट के सजा अपता मुझरीम है जेल में सजा काट रहे है उन लोगों की जमीन सस्ते में कैसे नवाब मलिक के लोगों ने ली किस कंपणी ने ली एक पूरे डॉक्यूमेंट के साथ वो मार्केट में उतरे है उसके बाद नवाब मलिक ने कहा कि ये तो आपने बम फोड़ा इसा आपको लगता है लेकिन मैंने कोई गलत नहीं किया जब मैंने जमीन खरीदी तब वो आतंकी नहीं थे जमीन 2008 का डील है और उसके बाद उन्होंने भी अपने डॉक्यूमेंट जारी किये इसी के बीच उन्होंने ये भी कहा कि मैं अब हैड्रोजन बाम फोड़ूंगा जब दुस्से दिन उन्होंने तीन हैड्रोजन बाम फोड़े और कुछ फोटो रिलीज किये उसमें एक रि कैसा रखा गया ये सारी बाते जब सामने आई उसके बाद देविंद्र पड़नविस के तरफ से बीजे पी के दुसरे नेता सामने आएं उन्होंने दुसरे फोटो रिलीज किये कि यही रियाज भाटी शरात पाओर के साथ भी है यही रियाज भाटी उद्व ठाकरे के कहा कि मैं कीचर में पत्थर नहीं डालता हूं उन्होंने कहा कि सुवर गंदा होता है सुवर के साथ लड़ाई नहीं करनी चाहिए सुवर इस शब्द का उपयोग करके कही नहीं नहीं उन्होंने जो नवाब मलिक है उनको ज़्यादा आहत किया क्योंकि वो मुस्लिम समाज से आते हैं उनके लिए कितना अवंचित है यह सारी दुनिया जानती है तो जब मुस्लिम नेता के साथ आप लड़ाई कर रहे हो तो सुवर का उच्चार करना यह भी बिलोद बेट हो गया लेकिन कहीं ना कि यह बाद भी समझ में आगई उनको कि अभी वो बैक्ट्रीट हो गया यह ज करने वाला यह दाओद इबराहिम के लिए काम करता है मतलब दाओद इबराहिम के लिए बंदुके नहीं चलाता है यह दाओद इबराहिम के लोगों को इंफर्मेशन देता है किस बिल्डर के पास पास क्या है किस से पैसा लिया जा सकता है किस से पैसा दिया जा सकता है यह काम करने का काम हो करता है लेकिन फिर नेताओं में इसका जरुरत क्यों क्यों कि मेरा मानना है कि महरास्ट जो राज्य है इसमें से यह मुंबई निकाल दिया जाए तो महरास्ट भी कुछ खास बचता नहीं मुंबई एक ऐसा शेहर है जिसका टेक्स कलेक्शन देश में बाकि राज्यों के टैक्सेस से भी ज्यादा है मुंबई यह माया नगरी है मुंबई एक आर्थिक राजदानी है इस देश की वहां स्क्वेर इंच की हिसाब से जमिनों के भाव होते हैं वहां कोई भी एक बेड़ू का फ्लैट ऐसे एरिया है जहां तीन तीन पाच पांच करोड की मिखते हैं जो हम दिल्ली देशे शेहर में देश की राजदा नहीं है वहां पांच करोड में आपको बढ़िया तीन चार पांच बेड़ूं का फैट मिल सकता है मुंबई की खासियत है तो मुंबई में पैसा आता है मुंबई में पॉपुलेशन जादा है क्योंकि के पांच लाग रुपे का बिल देने के बाद भी आपका पेड़ नहीं भर सकता यह व्यवस्ता मुंबई की है क्योंकि जहां पैसे है वहां उतना बड़ा शो भी है जहां पैसे नहीं है लेकिन गरीबों को खाने के लिए भी मिलता है इसलिए हर आदमी अपना भविष्च देखने के लिए मुंबई में आता है मुंबई में फिल्म दस्ती है फिल्मों के लिए पैसा चाहिए मुंबई में ड्रक रैकेट बहुत चलता है मुंबई में फ्लेश ट्रेड यानि महिलाओं के का सोशन और महिलाओं के को जो विशालय होते हैं वो बड़े तादाद पर ह मुंबई में डांस बार है मुंबई में सब कूछ है जहां से पैसा उगाया जाता है लेकिन मुंबई में सटा मार्केट भी है मुंबई में शेर मार्केट भी है मुंबई में डामन ट्रेड भी है मुंबई में बुलियन ट्रेड भी है ये सब तमाम जो है ये चारा ग्रह है बड़े नेताओं के अधिकारियों के अंडरवर्ट के खाने के सब के पास पैसा आता है मैं दावे के साथ कहिता हूँ कोई भी मुक्यमंद्री जी दिन शपत लेता है उसके अगले महने से उसके पास 500-600 क्रोड रुपए महना बिना मांगे आता है अशुक चक्रधर के कविता में उन्होंने का था कि दो टाइप की रिश्वत होती है एक तो नजराना होता है जो देने वाला स्वकुशिशे देता है रेख होता है जबराना जबरदस्ती लिया जाता है तो महरास्टर में नजराने के तोर पे 5600 करोड रूपे मुख्यमंति के पास पहुशना बड़ी बात नहीं है लेकिन यदि वो जबरानाख लेना शुरू करे तो वो रकम दो हजार तीन हजार करोड रुपे मेने भी आती है सव करोड का एक स्केंडल पकड़ा गया था कि वजह सव करोड इखटा करता था यह हास्यसपत था वो सव करोड से ज़्यादा एक हजार करोड तक का मामला था सिर्फ डांस बार डांस बार से बाकी जगा की बात में नहीं करता इतना पैसा जब आपके पास आएगा तो नेताओं के पास आएगा सभाड की यह कावत है जब खिरा कटता है तो सब में बढ़ता है तो जब रिश्वध इखटा उती है तो नीचे इखटा करने वाले से एक जो सरवच स्थान पर बैठा है संब में बढ़ता है यह लोग पैसे के करेंगी क्या आज आपके पास एगैश में कोई 10 करोड रुपे देके जाए तो आपको समझ में लियाज भाटी क्यों करूँ क्योंकि वो उपयोग आप लिगली कर नहीं सकते आपको इंकम डेक्ट का डर है आपको इतना बड़ा प्वेमेंट किसी को नहीं दे सकते आपको बताना होता है कि मैंने पैसा कहां से लाया तो ये पैसा ठीकाने लगाने का काम भी रियाज भाटी जैसे लोग करते है इसलिए रियाज भाटी का महत्व है हर पॉलिटिकल पार्टी में रियाज भाटी चाहिए इसकी स्थिती समाज में आलू जैसी है आलू हर सबजे में चाहिए वैसा आलू हर नेता को चाहिए हर नेता के पास के पैसे बिल्डर को देने के लिए फिल्मों में लगाने के लिए ड्रग में लगाने के लिए बाहर भीजने के लिए एक कोई आदमी चाहिए होता है वो रियाज भाटी है इसलिए रियाज भाटी का इतना महत्व है कि वो नरेंदर मोदी के साद भी फोटो किषते है देवेंदर फढण वीस के साद भी रहते है उसी हास्यास वदन के साद बड़े हस्ते हुए फोटो उद्धा ठाकरे के साद भी है और शानत पाओर के साद भी उतने ही बड़े समाईल के साद रियाल भाटी दिखते है ये वस्तुस्तिती है हमारे देश की राजनिती महराष्ट में आरोप प्रत्यारोपों के दौर में ये लोग नंगे हो गए है इनके चेहरे का मुखोटा उतना है इसलिए मैं बार बार कहता हूँ हमारे दर्शकों को पास साल में एक बार समय मिलता है तीस सेकंड का बटन दबाने के लिए उस दिन आपका भवश्चताय होता है आप अपना भवश्चताय करते हो अपने भवश्ताय के लिए रणनीती के तैर करने वाले महानायकों को सामने भेचते हो नेता के रूप में तब वो जो बोलते हैं उन पे विश्वास मत रखिएगा वो जब बोलते हैं तो आप तो लिएगा कि उसके बोलने में कितना विश्वास है क्योंकि राजनीती में किया हुआ वक्तव रेली में किये हुए भाशन ये राजनितिक ये आप चुनावी जुम्ले बनके रह जाते हैं इसलिए गरीबों के लिए, किसानों के लिए, मजदुरूं के लिए इस देश के अंतिम व्यक्ति के लिए, इस देश को स्वरणीम काल में ले जाने के लिए इस देश में विश्व गुरू बनाने के लिए ये तमाम जुम्ले जो है ये किसी चीज़ के लिए नहीं होता है ये मात्र खुद का भला करने के लिए खुद पैसे कमाने के लिए खुद अपने आपको बड़ा करने के लिए या अपने कुछ उद्योगपती मित्रों को बहुत बड़ी ताकत पीछे खड़ी करने के लिए ये लोग चुनाओं में आते हैं, राजमिती करते हैं, सत्ता में आते हैं और लगातार आरो प्रतारों को का दोर चल रहा है यह हम सब के लिए शिक्षा है मुझे बुरा नहीं लगता कम से कम इन एक दूसरे के जगलों से सब नंगा ही तो भार आगी सब नगना वस्ता में तुमारे सामने खड़े हो गए इनके चेरे का मुकर उतर चुका है क्या तो BGP, क्या तो Congress, क्या तो बबदी जगा है जहां सब कारे करता एक दूसरे के खुन के पासे होते है एक दूसरे से लड़ते है विचानों की लड़ाइी नहीं यह रस्ते की लड़ाइी होती है जैसे जैसे उपर आप जाते हो वैसे वैसे उपर जगा कम होती जाती है और ये दोस्ती जादा बढ़ती है इसलिए जब पैसे खाने का काम आता है तो वो भाटी BJP को भी चल जाता है वो भाटी NCP को भी चल जाता है Congress को भी चल जाता है वो भाटी सब को चल जाता है क्योंकि वो फैसिलिटेटर है तो कम से कब आर्यान खान के case में एक बात तो समझ में आगी कि सही कोन गलत कोन और नेताओं का केरेक्टर सामने आया जब आप तोलते हो किसी बात को आज नवाब मलिक को मैं डिफेंड नहीं करता मैं नवाब मलिक के जगा होता तो इस्तिफा देता इंक्वारी करवाता और फिर बाद में सत्ता में आता या मंत्रिपत के शपत देता लेकिन इतनी मोटी चबड़ी है सब की कोन इस्तिफाजे न चाहता है नवाब मलिक ने एक मुझरिम से जमिन खरीदी या आरोप है तो फिर आयोध्या में क्या हुआ राम मंदिर न्यास ने जिस इंसान से जमिन खरीदी उसका नाम पाठक है और वो वांटल है यूपी पुलीस में लाखों लोगों को करलो की चपत लेके भागा हुआ वो मुझरिम आयोध्या न्यास को जमिन बेच की जाता है और वो डिल साइन होती है आयोध्या के मेर के यहां जहां वो उसमें गवा के रुप में अपनी साइन करते है तो यदि राम मंदिर के न्यास में मुझरिम से जमिन खरीदी तो पिर न्यास गलत नहीं हुआ तो फिर नवाब मलिक क्यूं गलत और नवाब मलिक गलत है तो फिर न्यास कैसा सही ये सवाल मैं आपके बीट में छोड़ के जा रहा हूं बार बार के रहा हूं हमाम में सब नंगे हैं हमें इन नंगों से डरना है लोग कहते हैं कि नंगों से खुदा भी डरता है ये बात पुरा निकाहवत है इन नंगों को ठीक करना सिर्फ जनता के हाथ में है और वो भी बोल के नहीं मैं तो बोलता हूँ क्योंकि मुझे बोलना मेरा काम है आपके बीट में सम्वात ठापित करना मेरा काम है लेकिन आपके पास एक समय आता है बटन दबाने का साल में दो तिन बार आता है पास साल में कभी कार्पोरेशन की इलेक्शन कभी जिला परिशद के, कभी विदान सबा के, कभी लोग सबा के बटन दबाते समय ये जरूर देखिएगा आपका भला कुन करना चाहता है या आपके भलाई के नाम से खुद का भला करना चाहता है ये ओपन सवाल मैं आपके बीट में छोड़के जा रहा हूँ फिर आओंगा किसी नए विशे के साथ तब तक नमस्कार लेकिन देखते रहेगा हिंद वोइस